Hello guys, welcome to my channel gadgets of ayurveda and health tips में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। आज का टॉपिक है मानसून डाइट। बदलते मौसम के मुताबिक झट से बदल ले आहार, जाने मानसून में आयुर्वेद के खास उपाय। Monsoon disease prevention tips. Ayurveda के मुताबिक मानसून में पेट की पाचक अग्नि कम हो जाती है। ऐसे में हमें पेट के अनुसार भोजन करना चाहिए। इस मौसम में शरीर को गर्म रखने वाली चीज़ों का सेवन अच्छा होता है। पेट को ठंडा करने वाली चीज़ें खाने से शरीर को नुकसान पहुंच सकता है। मानसून के दौरान मौसम में अचानक बदलाव आता है। इस बदलते मौसम में शरीर में कई तरह की परेशानियां होने का खतरा रहता है। जैसे मानसून में पेट में इन्फेक्शन से लेकर गले में खराश, बलगम, बुखार जैसी परेशानियां बनी रहती है। ऐसे में लोग बस यही सोचकर परेशान रहते हैं कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या खा लिया जिससे उनकी तबीयत बिगड़ गई। आयुर्वेद के मुताबिक हमारा आहार बदलते मौसम के मुताबिक होना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो ये आपकी सेहत पर बुरा प्रभाव डालता है। यह आज हम आपको इस मौसम के खान-पान के बारे में बता रहे हैं। आयुर्वेद के मुताबिक मानसून में अनार, दही जैसी खट्टी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। साथ ही चिकनाई वाली चीज़ों को खाने की भी सलाह दी जाती है। मानसून में इन चीज़ों का सेवन करने से बलगम और खांसी की समस्या हो सकती है और इस सीज़न में इस तरह का आहार पचाने में दिक्कत आती है। बरसात के सीज़न में गरम मसाले जैसे कि काली मिर्च, दालचीनी, अदरक और सोंठ का सेवन करना चाहिए। इससे गले में खराश और बलगम की परेशानी नहीं होती है। बरसात के मौसम में अदरक की चाय लाभकारी होता है। अदरक में एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। इसके इन गुणों के कारण बैक्टीरिया, वायरस, कोल्ड और फ्लू जैसी समस्याएं दूर रहती है। आपको बदलते मौसम के हिसाब से अपनी कुछ आदतों में बदलाव करना होगा ताकि आपको बारिश के मौसम में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। ऐसे में आप रोज़ाना गरारे करें, भाप ले, योगा करें और दिन में कभी-कभार गर्म पानी भी पिए। इसके साथ ही रनिंग, वॉक और रस्सी कूद ज़रूर करें। इससे फिटनेस बनी रहेगी और सेहत भी तंदुरुस्त रहेगी। तो गाइस, आज की video मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और मेरे चैनल की बाकी वीडियो भी देख लेना ताकि आपको हेल्थ रिलेटेड और ब्यूटी रिलेटेड और जानकारी मिले। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।